Hello everyone, welcome to study CHAKRA. इस वीडियो में हम लोग पैरेलल axis theorem के बारे में पढ़ेंगे। देखो, मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बारे में ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। इससे रिलेटेड दो इंपॉर्टेंट थ्योरम है, एक पैरेलल axis theorem जो इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे और इसके नेक्स्ट वीडियो में होगा परपेंडिकुलर axis theorem. तो देखते हैं पैरेलल axis theorem क्या कहती है। ओके, let's start. से यहाँ पे अज्यूम करते हैं कि हमारे पास एक बॉडी है, एक रिजिड बॉडी, राइट, और ये रिजिड बॉडी का आप सेंटर ऑफ मास का कंसेप्ट पढ़ चुके हो, तो मान लेते हैं यहाँ पे उसका सेंटर ऑफ मास है। This is the centre of mass. Let this say this point is C, it is the centre of mass of the entire body. और एक एक्सिस है जो इसके अलोंग, जो इससे पास हो रही है, ठीक है, एक सेंटर ऑफ मास से एक्सिस पास हो रही है और ये इस एक्सिस के अलोंग घूम रही है, इससे ऐसे घूम रही है। मान लेते हैं इस एक्सिस के अलोंग जो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा वो आई सी एम है। मतलब I C M is the moment of inertia about an axis which is passing through its centre of mass. Centre of mass से ये एक्सिस पास हो रहा है और बॉडी ऐसे घूम रही है। तो ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट कर सकते हैं हम लोग, इसका फॉर्मूला हमको पता है। Let's say this is I C M. अच्छा, दूसरी बात ये कि एक ऐसा एक्सिस हम इमेजिन करते हैं जो इसके पैरेलल हो, एक ऐसा पॉइंट ले लेते हैं, जैसे मान लो पॉइंट यहाँ पे ओ है, ठीक है, और यहाँ से एक एक्सिस पास कर देते हैं। इस एक्सिस के अलोंग तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम लोगों ने कैलकुलेट कर लिया आईसीएम। मान लो इस एक्सिस के अलोंग हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो भी निकालेंगे, एक कोई भी एक ऑर्डिनरी पॉइंट है, इस पॉइंट से हमने एक्सिस पास कर दिया और इसके अलोंग अब उसको घुमा रहे हैं ऐसे। समझ में आ रही बात? बस इस बात का ध्यान रखना है कि ये जो एक्सिस है वो इस एक्सिस के पैरेलल होना चाहिए। जो मोमेंट, जो सेंटर ऑफ मास से एक्सिस पास हो रहा है उसके पैरेलल इस एक्सिस को इमेजिन करना है। अगर आपको इस एक्सिस के अलोंग जो कि सेंटर ऑफ मास से पास हो रहा है ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है आईसीएम, तो इसका यूज करके हम लोग इस एक्सिस के along moment of inertia calculate कर सकते हैं अगर ये एक्सिस इस एक्सिस के पैरेलल हो और इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है, मान लो डिस्टेंस एच है, अगर ये पता हो तो। समझ में आ रही बात? मान लो इस पूरे बॉडी का जो मास है वो कैपिटल एम है, ठीक है, तो थ्योरम ये कहती है, पैरेलल axis theorem ये कहती है कि ये एक्सिस दोनों पैरेलल होने चाहिए एक तो। तो ये जो एक्सिस है, जो एक्सिस हमने यहाँ पे माना हुआ है जो कि ओ से पास हो रहा है, इसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा, that moment of inertia I will be equal to I C That moment of inertia I will be equal to ICM, मतलब moment of inertia about an axis that is passing through center of mass and parallel to this axis, plus body का मास और square of the distance between these two axis. ये थ्योरम है। तो अगर बॉडी का मास पता है, दोनों एक्सिस के बीच का डिस्टेंस पता है, और ये जो एक्सिस है सेंटर ऑफ मास से पास हो रहा है वो मुझे पता है आईसीएम, उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो ये सारी चीजें आप यहाँ पे डाल दोगे तो आपको इस एक्सिस का मोमेंट ऑफ इनर्शिया अपने आप पता चल जाएगा। ठीक है, तो ये जो दिख रहा है आपको ये, ये पैरेलल axis theorem है। इसका यूज करके हम लोग कई मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करने वाले हैं। फिलहाल यहाँ पे इस वीडियो में हम लोग इस चीज को प्रूव करेंगे कि क्या सच में ऐसा होता है और कैसे होता है। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। मान लो कोई एक पॉइंट यहाँ पे अज्यूम कर लो, let's say this point is P, ठीक है, और इसका ये जो हमने बहुत छोटा सा मास अज्यूम किया हुआ है इसको हम लोग मास डीएम अज्यूम कर लेते हैं। ठीक है, आप दो, दोनों बॉडी के लिए यहाँ पे प्रूव कर सकते हो, कंटिन्यूअस मास डिस्ट्रीब्यूशन है या फिर डिस्क्रीट सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स है, पर यहाँ पे मैं कंटिन्यूअस मास डिस्ट्रीब्यूशन के लिए प्रूव करने वाला हूँ। दोनों में बस फर्क इतना है कि एक में इंटीग्रेशन यूज होगा और एक में समेशन का साइन यूज होगा। इसका मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि वो कब यूज होता है। So will go for continuous mass distribution. तो मान लो यहाँ पे एक छोटा सा पार्टिकल है जिसका मास क्या है, डीएम है। ओके, तो अगर सपोज करो मुझे इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैलकुलेट करना है तो क्या करूंगा बताओ, यहां से इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस ले लेते हैं, ये डिस्टेंस ले लेते हैं यहां से, this distance let's say it is R C, ठीक है। और अगर मान लो इसके, इस, इसके ये जो आई है ये कैलकुलेट करना है तो क्या करेंगे हम लोग, ये डिस्टेंस ले लेंगे, let's say this is, this is R C and this is R O. Okay, इनके बीच का डिस्टेंस हमको पता है इट इज एच, और इसको सीधा आप एक्सटेंड कर दो और यहां से सीधा एक परपेंडिकुलर लाइन डाल दो। ठीक है, तो ये पॉइंट जो होगा ये ओ है, इसको आप एक काम करो डी ओ है, इसको पी मान लो, इसको क्यू मान लो, नहीं पी माना हुआ है ना, इसको डी मान लो, नहीं ये सी है, सॉरी क्या टाइम पास कर रहा हूँ मैं, ये ऑलरेडी सी है तो पता है हमको, सी है, इसको क्यू मान लो, ये पी मान लो। ठीक है, ये सारे डिस्टेंसेस पता चल गए। Now this is 90 degree. अब सुनो ध्यान से, ये जो बड़ा वाला ट्रायंगल दिख रहा है आपको O Q P, triangle O Q P, right angle triangle, Pythagoras theorem use करो। पाइथागोरस थ्योरम से क्या आएगा बताओ, O P square is equal to O Q square plus P Q square, O Q square plus P Q square. What is OP? It is nothing but R naught square. R naught square is equal to OQ. OQ को आप क्या लिख सकते हो? OC plus CQ. या मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूं, OC will be H, CQ will be, इसको मान लेते हैं X. So OC plus CQ मतलब H plus X का whole square plus PQ square. PQ square कुछ नहीं माना है, ऐसे रहने दो इसको, राइट? क्लियर है? कोई गड़बड़ नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं। Now see, R naught square is equal to h square plus 2hx plus x square plus PQ square, ऐसा लिखा जा सकता है, राइट? बहुत बढ़िया। अब देखो यहां पे x square plus PQ square, ये देख रहे हैं, x square plus PQ square, ये छोटा ट्राइंगल दिख रहा है, इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे तो क्या आएगा? X square plus P Q square will be equal to R C square. तो इसके जगह पे हम क्या लिख सकते हैं? आर सी स्क्वायर, ये वाला डिस्टेंस आर नॉट स्क्वायर, ऐसा आ गया। अब इस पूरे इक्वेशन को डीएम से मल्टीप्लाई कर दो और इंटीग्रेट कर दो। It will be R square dm is equal to h square dm plus two h x dm plus R C square dm. Clear है? इंटीग्रेट कर दो तो क्या होगा? Integration of R square dm is equal to integration of h square dm plus integration of two h x dm plus integration of R square R C square dm. ठीक है, अब मुझे एक बात बताओ कि ये जो सेंटर ऑफ मास है, इस एक्सिस के अलोंग अगर मैं इसका moment of inertia ICM calculate करूं तो क्या होगा? ICM will be equal to integration of particle का मास डीएम, छोटा सा मास डीएम अज्यूम करेंगे और उसके बाद उसका डिस्टेंस देखेंगे आरसी, तो क्या होगा? RC, DM RC square, it will be DM RC square. ये तो क्लियर है ना? मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम ऐसे कैलकुलेट करते हैं। अच्छा, उसके बाद फिर अगर मान लो इस एक्सिस के अलोंग देखना है अबाउट पॉइंट ओ, तो बताओ इसका डिस्टेंस क्या है? R O mass D M. तो इस एक्सिस के along moment of inertia I है, तो आई का वैल्यू क्या आएगा बताओ? I will be equal to integration of R O square D M.
तीसरी बात, इंटीग्रेशन ऑफ डीएम क्या होगा, चलो वो बाद में देखेंगे, इसको पहले काम करते सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। आर ओ स्क्वायर डीएम के जगह पे हम लिख सकते हैं I, so this equation will be I is equal to, ये क्या हो जाएगा, आई हो गया, है ना। This is nothing but moment of inertia about this axis equal to H square constant रहने वाला है। देखो अगर मैं मास चेंज करूंगा तो आर ओ डिस्टेंस बदल जाएगा, आर सी डिस्टेंस बदलेगा, मानता हूं एक्स बदल जाएगा, लेकिन मैं ये बोल रहा हूं कि तुम्हारा जो एच है ये तो फिक्स डिस्टेंस है ना ओ और सी के बीच में, तो अगर आप मास बदल भी रहे हो तो ये डिस्टेंस पे फर्क नहीं पड़ेगा, एच इज कांस्टेंट, कांस्टेंट है तो इंटीग्रेशन के बाहर आ जाएगा, so H square integration of DM हो जाएगा ये वाला term. Okay, plus again 2 constant है, एच कांस्टेंट है, एक्स लेकिन कांस्टेंट नहीं है, तो एक्स तो अंदर ही रहने वाला है, x into D M plus ये बताओ क्या हो जाएगा, R C square D M, दिख रहा है ना यहाँ पे D M R C square, this is nothing but moment of inertia about centre of mass. तो यहां तक हम लोग पहुंच गए। अब क्या कर सकते हो, मैं ऊपर वाला पार्ट मिटा दे रहा हूं, इसको फिर कंटिन्यू कर रहा हूं, ये वाला चीज याद रख लेना। I is equal to H square D M, H square. अच्छा इंटीग्रेशन ऑफ डी एम क्या होगा ये भी बता दो मुझे, what is integration of D M, यहां लिख देते हैं what is integration of D M. छोटे छोटे मास, इंटीग्रेशन का मैंने मतलब बताया था, छोटा छोटा मास लेना है और सबको ऐड कर देना है, तो आपको बॉडी का टोटल मास मिल जाएगा, ठीक है। So integration of D M is nothing but mass of this entire body. तो इंटीग्रेशन ऑफ डीएम की जगह पे मैं एम लिख देता हूं, mass of the entire body, okay, plus मैं पहले आईसीएम लिख रहा हूं, या चलो यही लिख देते हैं two H integration of DM, ठीक है, plus moment of inertia about centre of mass, इतना आ गया। अब ये टर्म देखते हैं, इसको इवैल्यूएट करना पड़ेगा। Integration of x D M है, sorry x D M, integration of x D M, ये क्या चक्कर है ये देखते हैं हम लोग, इसका क्या मतलब है। अब यहाँ पे ना हमको सेंटर ऑफ मास के कंसेप्ट पे जाना पड़ेगा इसके बाद। अब देखो सेंटर ऑफ मास का कंसेप्ट क्या था कि अगर सपोज करो हमारे पास एक बॉडी है, इस बॉडी का अलग-अलग मास है, ठीक है, तो सेंटर ऑफ मास अगर डिस्ट्रीब्यूट, डिस्ट्रीब्यूशन अगर आपका जो मास का डिस्ट्रीब्यूशन है वो डिस्क्रीट सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स है आपके पास, तो फॉर्मूला क्या था सेंटर ऑफ मास का, मतलब ये ओरिजिन है और मान लो सेंटर ऑफ मास आपका इस पॉइंट पे आ रहा है, this is your centre of mass. तो यहां से अगर मैं एक वेक्टर बनाता हूं तो इसको हम लोग बोलते हैं position vector of centre of mass RCM. RCM कैसे मिलता था हमको पता, it was M one R one plus M two R two plus dot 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 M N R N, जितने भी पार्टिकल्स हैं M N R N divided by total mass of this system, m1 plus m2 plus mn, and this is nothing but total mass of the system. इसको हम कैपिटल एम लिख सकते हैं ऐसे। ये डिस्क्रीट सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स के लिए था, ठीक है। लेकिन अगर सपोज करो हमारे पास एक कंटिन्यूस है, जैसे कि ये कंटिन्यूस मास डिस्ट्रीब्यूशन है, तो उसमें हम इंटीग्रेशन यूज करेंगे। तो एक बॉडी है which has continuous mass distribution, तो ऐसे केस में हम इंटीग्रेशन का यूज करके सेंटर ऑफ मास निकालते थे। तो इसमें हम क्या करते थे, एक छोटा सा मास अज्यूम करेंगे, इसका मास जो है वो डीएम है, मान लो इसका डिस्टेंस ओरिजिन से है वो आर है, ठीक है। तो आरसीएम का जो वैल्यू होगा that will be equal to integration of R into dm divided by total mass. तो ये वैल्यू अगर आप कैलकुलेट करोगे, इंटीग्रेशन कैलकुलेट करोगे, तो आपको मान लो कहीं ना कहीं ये इसका सेंटर ऑफ मास मिल जाएगा, और उसका डिस्टेंस यहाँ से क्या होगा, जो भी वेक्टर बनेगा उसका डिस्टेंस आरसीएम होगा। समझ में आ रहा है? इस तरीके से हम लोग ये, अ, निकालते थे सेंटर ऑफ मास, इसका डिस्टेंस। अच्छा, अगर ये आरसीएम है, इसका अगर आप दो तीनों कंपोनेंट ले लो, इसका कंपोनेंट, तो ये क्या है बताओ, this is XCM component of this, X component of this, वैसे यहाँ पे वाईसीएम आ जाएगा, किसका, कंपोनेंट ऑफ आरसीएम। समझ में आ रहा है? अगर जेड एक्सिस का भी है तो जेडसीएम आ जाएगा, ठीक है। और उनका फॉर्मूला क्या था बताओ, XCM was equal to integration of X D M upon M, वैसे ही YCM is equal to integration of Y D M upon M, वैसे ही जेडसीएम का integration of Z D M upon M. अब ये कैलकुलेट कैसे करते थे, देखो एक्ससीएम अगर मान लो कैलकुलेट करना है तो हमको क्या करना है, ये जो डीएम हम लोगों ने देखा है ना, इसका डिस्टेंस, इसका डिस्टेंस ओरिजिन से आर है, तो आपने सेंटर ऑफ मास का अगर एक्स कंपोनेंट आपको चाहिए तो आप क्या करोगे, अब इस मास का एक्स कंपोनेंट ले लो, ये जो आर डिस्टेंस है इसका एक्स कंपोनेंट ले लो। सो अगर इसका एक्स कंपोनेंट लोगे तो क्या मिलेगा आपको, ये एक्स मिल जाएगा, ये डिस्टेंस एक्स, समझ में आ रहा है, ये यहाँ पे यूज होगा। वैसे इसका वाई कंपोनेंट, ये जो आर दिख रहा है आपको, ये आर, इसका वाई कंपोनेंट यहाँ पे आ जाएगा, तो इसका यूज करना है इसके लिए, वाई सी एम ढूँढने के लिए। वैसे जेड सी एम ढूंढ लो। तो जब आप इस आर का तीनों कंपोनेंट लेके X C M, Y C M और जेड सी एम आपने ढूंढ लिया, इसका मतलब आपने आर सी एम ढूंढ लिया। क्यों? क्योंकि आर सी एम ये पॉइंट है ना, और इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, X C M, Y C M, Z C M. बात खत्म, राइट। अब मैं आपसे ये बोलूं कि अगर मान लो कोई ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन है जिसमें सेंटर ऑफ मास जो है वो ओरिजिन पे ही आ गया, थोड़ा याद ध्यान से देखो, what is R C M, RCM is, is the distance of the centre of mass from the origin. अगर मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि कोई ऐसा पर्टिकुलर सिस्टम है या फिर हमने ऐसा कुछ ओरिजिन डिसाइड कर लिया है, फिक्स कर दिया है कि अगर आपका सेंटर ऑफ मास ओरिजिन पे ही आ रहा है, तो बताओ आरसीएम का वैल्यू क्या आएगा। RCM is distance of the centre of mass from the origin. अब ये है कि ओरिजिन पे ही सेंटर ऑफ मास रखा हुआ है, तो फिर आरसीएम जीरो हो जाएगा, है ना। और इसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, जीरो जीरो जीरो। अब मुझे एक बात बताओ, ये जो डिस्टेंस है, ये जिसका जो वेक्टर बना था, इसके कोऑर्डिनेट्स क्या आते हैं, X C M, Y C M, Z C M. मतलब सेंटर ऑफ मास के कोऑर्डिनेट्स क्या है, zero zero zero. And this is nothing but coordinates of centre of mass, zero zero, क्योंकि सेंटर ऑफ मास आपका कहाँ पे है, ओरिजिन पे है। इसका मतलब ये कि अगर सेंटर ऑफ मास ओरिजिन पे है तो ये वाला वैल्यू जीरो हो जाएगा। X D M will be zero, Y D M will be zero, R D M will be zero. Clear है इतना? ठीक है, ये थोड़ा याद रखो। अब एक काम करते हैं, इस वाले एग्जाम्पल पे आ जाते हैं। ठीक है, ये वाला सिचुएशन देखो, वो जो मास डीएम है वो यहाँ रखा हुआ है, मैं फिर से यहाँ पे बना रहा हूँ उसको। इसका डिस्टेंस सेंटर ऑफ मास से कितना है, this is R C centre of mass से। ठीक है, अब मुझे एक बात बताओ कि अगर सपोज करो मैं ओरिजिन भी यहाँ मान ले रहा हूँ, जहाँ सेंटर ऑफ मास है वही मैंने ओरिजिन मान लिया, तो फिर मुझे एक बात बताओ कि इसका जो ये आर है ना, this D M is nothing but इस distance from origin is R C M. वही करना था हमको, अगर आरसीएम निकालना है तो इसकी जगह पे आरसी आ जाएगा, क्योंकि that is the distance of D M from the origin. हमने सेंटर ऑफ मास पे ही ओरिजिन मान लिया, समझ में आया? और इस आरसीएम का अगर दो कंपोनेंट निकालो तुम हर एक्सिस के अलोंग, तो ये आपका एक्स आ जाएगा, यहाँ पे आपका वाई आ जाएगा। ठीक है, ये वही एक्स है यहाँ पे, जो आप देखो सी क्यू दिख रहा है ना, वही एक्स है यहाँ पे, आरसी का एक्स कंपोनेंट। ठीक है, आरसी का एक्स कंपोनेंट कंसिडर किया तो आपको सेंटर ऑफ मास का क्या मिलेगा, आपको सेंटर ऑफ मास का एक्स कंपोनेंट मिल जाएगा। लेकिन भाई जहाँ पे सेंटर ऑफ मास है वहीं पे हमने ओरिजिन मान के रखा हुआ है, तो फिर सेंटर ऑफ मास का जो वैल्यू होगा आरसीएम का वो जीरो होगा, और उसके सारे कोऑर्डिनेट्स भी जीरो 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 होंगे, क्योंकि ओरिजिन पे ही सेंटर ऑफ मास रखा हुआ है। So XCM will also be zero, YCM will also be zero and ZCM will also be zero. तो अब यहाँ पे हम क्या देखेंगे, ये वाला पार्ट देखो, this is zero in this case, क्योंकि सेंटर ऑफ मास पे ही ओरिजिन मान के रखा हुआ है, तो ये जीरो हो जाएगा। यहीं से डिस्टेंस कैलकुलेट कर रहे हैं ना सेंटर ऑफ मास से।
So integration of dm upon m, that is xcm, will be zero in this case. ठीक है, अब इसको आगे बढ़ाओ, इससे हमको क्या पता चलता है, integration of x dm is equal to zero. यही सेंटर ऑफ मास की खासियत है, है ना। सेंटर ऑफ मास आपका ओरिजिन पे है तो पार्टिकल्स वैसे भी इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, तो ये जीरो हो जाएगा। ठीक है, m वहाँ जाके मल्टीप्लाई करोगे जीरो हो जाएगा। बस ये काम करो, अब वैल्यू ऊपर डाल दो इक्वेशन में, integration of x d m zero, तो आई का वैल्यू क्या आ जाएगा, m h square plus I C M. So I will be equal to I C M plus M h square. काम खत्म। यही हमको प्रूव करना था। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर मान लो तुमको सेंटर ऑफ मास के अलोंग पता है, तो उसके किसी भी एक पैरेलल एक्सिस के अलोंग मोमेंट ऑफ इनर्शिया तुम ढूंढ सकते हो, अगर उन दोनों एक्सिस के बीच का डिस्टेंस तुमको पता है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है, कोई भी डिस्टेंस नहीं लेना है, it has to be perpendicular distance, और इस बॉडी का मास अगर हम पता है हमको तो, ठीक है, इस, इस इक्वेशन से, and that is nothing but your parallel axis theorem. इसको याद रखना, हम लोग इसका यूज करेंगे पैरेलल axis theorem का बहुत से एक्सिस के along moment of inertia calculate करने के लिए, ठीक है। Thank you.